वेल्कम टू शालियाज रेसीपीज आज हम बनाने जा रहे हैं केसर की खीर खीर बनाने के लिए हमने आधा किलो दूद जिसको बॉल करने के लिए एक तरफ गरम चड़ा दिया है चावल जिसको हमने Half and Kattori हम दो पर्सन के लिए बना रहे हैं डिप करते हैं और मिक्स करते हैं इसको अब चावलों को खीर में पकने के लिए अच्छे से छोड़ देते हैं जब तक कि इसमें अच्छे से उबाला नहीं आ जाता है और हमारे चामवल पकनी जाते हैं खीर को बीच बीच में कुछ इस तरह हम कंटिनियूस चलाते रहेंगे ताकि चामवल चिपके नहीं अब हमारी खीर कुछ पकने लग गई है अब हम चैक करेंगे चामवल हमारे बॉयल हुए या नहीं एक चमच में कुछ क्वांटिटी में चामवल लेकर के उसे हम दबाके देखते हैं कि हमारा चामवल पक गया है क्या नहीं हम चैक करते हैं जब चामवल आसानी से दबने लग जाए भी थोड़ा सा टाइटेम 2-5 मिट्स और पकाते हैं हमारी खीर में चामवल पक चुके हैं अब हम इसमें चीनी एड़ करेंगे जितनी क्वांटिटी हमने चामवल की रखी उतनी चीनी की रखी है और चीनी को भी अच्छे से जब तक ये पूरी मिल्क में गल नहीं जाती है इसे मिक्स करते हैं अब हम एक अलग से बाउल में कुछ वांटिटी में मिल्क लेते वे इसमें केसर की कुछ पत्या डाल के अच्छे से मिक्स करते हैं तयार मिश्रन को अब हम खीर में मिलाएंगे खीर में मिक्स करते हैं कंटिन्यूस अच्छे से मिलाते हैं हमारी गर्मा गरम स्वादिस्ट खीर बनके तयार है अब हम उपर से इसमें ड्राइफूट डालते हैं और बाउल में सर्व करने के लिए इसे निकाल लेते हैं हमने बाउल में सर्व कर लिया है अब कुछ क्वांटिटी में उपर से केसर की पत्ती रगा करके हमारी गर्मा गरम स्वादिस्ट खीर बनके तयार है आप भी फैमिली के साथ शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू